Hello everyone, welcome to Pratik IQ. आज से हम लोग एक नया सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, specially for Bihar SI, bihar daroga special दस का दम, और आज सेट नंबर वन है। तो बिना समय बर्बाद किए हुए आते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। सूची वन को सूची टू से मिलाना है। एक तरफ आपका दिया हुआ है संविधान का भाग और दूसरी तरफ क्या मेंशन है उस भाग में। तो सबसे पहले तो देख लेते हैं कि संविधान में टोटल कितने भाग है। तो संविधान बाईस भागों में विभाजित है, जिसमें 395 आर्टिकल और 395 आर्टिकल है और 12 अनुसूची है। अब क्या दिया हुआ है, पहला क्या है, संविधान का भाग 15। तो पार्ट 15 में क्या है, निर्वाचन से संबंधित। तो ए का क्या हो गया, 4 हो गया। पार्ट 15 में क्या है, निर्वाचन से संबंधित दिया हुआ है, तो प-, आपका ए का हो गया 4। और अगर मैं आपसे पूछूं कि पार्ट 15 में कौन सा आर्टिकल आता है, तो कौन सा आता है, 324, आर्टिकल 324 से 329 ए, 329 ए कौन से पार्ट में आता है, पार्ट 15 में, जहाँ पे निर्वाचन के बारे में बताया गया है। बी पे आते हैं संविधान का भाग 16। इसमें क्या है, इसमें आपका दिया हुआ है कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध। तो बी का क्या हो गया, 3 हो गया, बी का आपका हो गया 3। और पार्ट 16 में कौन सा आर्टिकल मेंशन है, 330 से 342। पार्ट थ्री में, पार्ट 16 में 330 से 342 अनुच्छेद है। फिर आते हैं सी पे, संविधान का भाग 17। तो 17 भाग क्या, क्या, क्या मेंशन है उसमें, राजभाषा। तो सी का क्या हो गया, 2। अगर मैं पूछूं कौन सा आर्टिकल है इसमें, कौन सा आर्टिकल आता है, तो 343 से 351। कौन सा आर्टिकल आता है भाग 17 में, कौन सा आर्टिकल आता है, 343 से 351। इसको याद रखना है आपको, 343 से 351। और डी क्या है, संविधान का भाग 18। इसमें क्या है, पार्ट 18 में क्या है, आपात उपबंध। तो डी का क्या हो गया, 1। और आर्टिकल कौन सा आता है, 352 से 360, 352 से 360। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि आर्टिकल 352 क्या है, तो नेशनल इमरजेंसी। आर्टिकल 352, आर्टिकल 352 क्या है, नेशनल इमरजेंसी। और 356 क्या है, जो केंद्र में राष्ट्रपति शासन लगता है, प्रेसिडेंट रूल, वो क्या होता है हमारा आर्टिकल 356। और 360 क्या है, फाइनेंशियल इमरजेंसी या वित्तीय आपातकाल, जो कि हमारे देश में एक भी बार नहीं लगा है। यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। तो 352 नेशनल इमरजेंसी, 356 स्टेट इमरजेंसी राष्ट्रपति शासन केंद्र द्वारा, और 360 राष्ट्रपति के द्वारा, और 360 क्या होता है, वित्तीय आपात या फाइनेंशियल इमरजेंसी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 पे।
भारत और भारत और श्रीलंका को इनमें से कौन अलग करता है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए स्वेज कैनाल, स्वेज नहर, ऑप्शन बी पाक जल संधि, ऑप्शन सी खंभात की खाड़ी, ऑप्शन डी कच्छ की खाड़ी। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option B will be the correct answer, Palk Strait या पाक जल संधि। स्वेज कैनाल ओपन कब हुआ था? अठारह सौ उनहत्तर में। स्वेज कैनाल ओपन कब हुआ था? अठारह सौ उनहत्तर में। और स्वेज कैनाल मेडिटेरियन सी को रेड सी से कनेक्ट करती है। स्वेज कैनाल भूमध्य सागर को भूमध्य सागर को रेड सी या लाल सागर से कनेक्ट करती है। भूमध्य स्वेज कैनाल, स्वेज नहर किसे कनेक्ट करती है? भूमध्य सागर को लाल सागर से या मेडिटेरियन सी को रेड सी से कनेक्ट करती है। खंभात की खाड़ी को अरब सागर का प्रवेश द्वार भी कहते हैं, जो कि पश्चिमी तट पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे। केरल का कुडनाड क्यों प्रसिद्ध है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए मीठे पानी की झील, ऑप्शन बी भारत में सबसे कम ऊंचाई वाला क्षेत्र, ऑप्शन सी कोरल आइलैंड मूंगा द्वीप, ऑप्शन डी भारत का सबसे पश्चिमी भाग। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? Option B will be the correct answer, Bharat में सबसे कम ऊंचाई वाला क्षेत्र। और इसे राइस बाउल ऑफ केरला भी कहते हैं, कुडनाड को राइस बाउल ऑफ केरला भी कहते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. Question number four पे आते हैं। नंदा देवी चोटी नंदा देवी चोटी निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? आपके पास ऑप्शन है, option A Assam Himalaya, option B Garhwal Himalaya, option C Nepal Himalaya, option D Punjab Himalaya. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B will be the correct answer, Garhwal Himalaya. और यहाँ क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट बन, यहाँ से क्या क्वेश्चन बन सकता है और, तो नंदा देवी तीसरी ऊंची चोटी है भारत में। नंदा देवी तीसरी ऊंची चोटी है भारत में। हाइट कितनी है? Seven eight one seven metre, जो कि कहाँ है? उत्तराखंड में। और सबसे पहला कौन सा है? के टू। के टू भारत में सबसे ऊंचा है, eight six one one metre. और इसके बाद कौन सा आता है? कंचनजंगा। इसके बाद आपका आता है कंचनजंगा। हाइट कितनी है? Eight five nine eight metre. Channel को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। कुल्लू कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए धौलाधार और पीर पीर पंच पीर पंजाल, ऑप्शन बी रंजोती और नगीडब्बा नगटिब्बा, ऑप्शन सी लद्दाख और पीर पंजाल, ऑप्शन डी मिडिल हिमालय और शिवालिक। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option A will be the correct answer, Dhauladhar और पीर पंजाल। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। और कुल्लू कुल्लू घाटी कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में।
कुल्लू घाटी कौन से स्टेट में आता है? हिमाचल प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसने होम रूल लीग में योगदान नहीं दिया है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए बाल गंगाधर तिलक, एक minute, Bal Gangadhar Tilak, option B Annie Annie Besant, option C S Subramaniam Iyer, option D T S Olcott. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? तो बाल गंगाधर ने होम रूल लीग की स्थापना कब की थी? अप्रैल 1916 में। अप्रैल 1916 में। एनी बेसेंट ने सितंबर 1916। आपको ये डेट याद करना होगा, बिहार एसआई में डायरेक्ट पूछता है या bpsc में। बाल गंगाधर तिलक ने अप्रैल 1916 में किया था, एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में, और एस सुब्रमण्यम अय्यर एनी बेसेंट के साथ ही थे होम रूल लीग में। लेकिन जो टी एस एलकॉट थे ये जुड़े हुए थे आपके थियोसोफिकल सोसाइटी से। T S Olcott theos theosophical theosophical society से जुड़े थे, थियोसोफिकल सोसाइटी से। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option D will be the correct answer. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पे। तिलक और एनी बेसेंट के होम रूल लीग को कब एक में मिला दिया गया था? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए 1916, ऑप्शन बी 1918, ऑप्शन सी 1920, ऑप्शन डी 1923। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option B will be the correct answer, 1918। Question number eight पे आते हैं। यूकारियोटिक कोशिकाओं की कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है? यूकारियोटिक कोशिकाओं की कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है? आपके पास ऑप्शन है, option A lipoprotein, option B phospholipid, option C cellulose, option D phosphoprotein. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option B will be the correct answer, phospholipid. Correct answer क्या हो जाएगा? Option B. एक्चुअली ये बाईलेयर्ड स्ट्रक्चर होता है जिसमें एक हेड पार्ट होता है, सिर के तरफ का भाग हेड पार्ट होगा, और दूसरा क्या होगा? टेल पार्ट, पूंछ वाला भाग। और जो हेड पार्ट होता है ना, ये क्या होता है? हाइड्रोफिलिक होता है। हाइड्रोफिलिक का मतलब क्या हुआ? हाइड्रोफिलिक होता है। और टेल का जो सिर का पूंछ का जो भाग होता है वो क्या होता है? हाइड्रोफोबिक होता है, हाइड्रोफोबिक होता है। इसका मतलब क्या हुआ? हाइड्रोफिलिक का मतलब क्या हुआ? जो सिर का भाग है हाइड्रोफिलिक है, मतलब पानी में घुलनशील है। और हाइड्रोफोबिक का मतलब क्या हुआ? पानी में घुलनशील नहीं है, अघुलनशील है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option B will be the correct answer. Question number nine पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा चरण निम्नलिखित में से कौन सा चरण अर्धसूत्री कोशिका विभाजन का सबसे लंबा चरण है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है option A anaphase two, option B telophase one, option C prophase one, option D metaphase one. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option C will be the correct answer, prophase one. सबसे लंबा चरण कौन सा है? प्रोफेज वन। आपको याद कर लेना है बस। और आज के आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? आपके पास ऑप्शन है Pitt's India Act, Warren Hastings, बिल्कुल सही है। और पिट्स इंडिया एक्ट कब आया था? सत्रह सौ चौरासी में। पिट्स इंडिया एक्ट कब आया था? सत्रह सौ चौरासी में। और इसमें क्या हुआ था कि कंपनी के राजनीतिक मामलों को ब्रिटिश सरकार के अधीन कर दिया गया था। कंपनी के राजनीतिक मामलों को ब्रिटिश सरकार के अधीन कर दिया गया था पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के अकॉर्डिंग। और उस समय कौन थे? Governor general Warren Hastings. Second क्या है? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स डलहौजी थे, बिल्कुल सही है। और सबसे पहले इन्होंने सतारा को एनेक्स किया था। किसे किया था? सतारा को इन्होंने एनेक्स किया था। तो और सतारा को एनेक्स कौन से ईयर में किया था? सत्रह अठारह सौ अड़तालीस में। सबसे पहले सतारा को किया था एनेक्स, कब किया था? अठारह सौ अड़तालीस में। फिर आपका होगा जैतपुर अठारह सौ उनचास में। इस सारा आपको याद रखना है। जैतपुर कब हुआ था? अठारह सौ उनचास में, अठारह सौ उनचास। फिर संबलपुर अठारह सौ उनचास, संबलपुर अठारह सौ उनचास, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर उदयपुर कब हुआ था? अठारह सौ बावन में। उदयपुर, उदयपुर अठारह सौ बावन में। झांसी कब हुआ था? अठारह सौ तिरपन में। झांसी आपका हुआ था अठारह सौ तिरपन में। और नागपुर अठारह सौ चौवन में, नागपुर अठारह सौ चौवन में। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, मैं मिटा दूं यहां से। फिर आते हैं vernacular press act. Lord Curzon के टाइम पे नहीं आया था, किसके टाइम पे आया था? वर्नाकुलर लॉर्ड लिटन के टाइम पे। तो ये आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा कि ये सही सुमेलित नहीं है। अच्छा, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया कब था? अठारह सौ अठहत्तर में। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब आया था? अठारह सौ अठहत्तर में। और रिपील कब हुआ था? अठारह सौ बयासी में। और किसने किया था? लॉर्ड रिपन ने। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था अठारह सौ अठहत्तर में और रिपील कब हुआ था? अठारह सौ बयासी में। आपको ये दोनों पॉइंट याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं Ilbert bill. Ilbert bill Lord Ripon बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन डी सही है आपका। और इल्बर्ट बिल कब हुआ, कब आया था? अठारह सौ तिरासी में। इल्बर्ट बिल कब आया था? अठारह सौ तिरासी में। अब देख लेते हैं, वारेन हेस्टिंग्स का टाइम पीरियड क्या था? 1773 से 1785, 1773 से 1773 से 1785। किसका था? वैरन, वैरन हेस्टिंग्स का। डलहौजी का कब तक था? 1848 से 56 तक। डलहौजी का कब था? 1848 से 56 तक। कर्जन का कब था? अठारह सौ निन्यानवे से अठारह सौ निन्यानवे से 1905। और एक चीज़ और, सबसे यंगेस्ट वायसराय अगर पूछते हैं तो लॉर्ड कर्जन ही थे। और रिपन का कब से कब तक था? 1880 से 84 तक। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर रिस्पॉन्स अच्छा आया इस सीरीज पे तो मैं इसे कंटिन्यू रखूँगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।